राजमिस्त्री मास्टर मैसन और उनकी यात्रा परिचय। भारत के एक छोटे से गांव में राहुल नाम का एक कुशल राजमिस्त्री रहता था। अपने बेदाग काम और समर्पण के लिए जाने जाने वाले राहुल ने पूरे समुदाय से सम्मान और प्रशंसा अर्जित की थी। प्रारंभिक जीवन और संघर्ष। राहुल की यात्रा आसान नहीं थी। छोटी उम्र से ही उन्हें अपने परिवार का भरण पोषण करने के लिए स्कूल और काम के बीच तालमेल बिठाना पड़ा। उन्होंने एक अनुभवी राजमिस्त्री के अधीन प्रशिक्षण लिया, जहां उन्होंने निर्माण, वास्तुशास्त्र और पारंपरिक निर्माण तकनीकों की बारीकियां सीखीं। कठिनाइयों के बावजूद राहुल दृढ़ निश्चयी रहे, यह समझते हुए कि उनके द्वारा रखी गई हर ईंट एक बेहतर भविष्य की ओर एक कदम है। दोस्ती और समर्थन। राहुल के सबसे करीबी दोस्तों में से एक, सुरेश, हमेशा उनके साथ रहता था। सुरेश सिर्फ एक दोस्त नहीं था, वह एक भाई की तरह था जिसने राहुल का हर मुश्किल समय में साथ दिया। उनका मानना था कि जीवन में हर जगह एक अच्छे दोस्त की जरूरत होती है, ठीक वैसे ही जैसे एक बहुमुखी उपकरण की। बड़ा प्रोजेक्ट। राहुल और सुरेश को उनके गांव में एक नया स्कूल बनाने के लिए काम पर रखा गया था। यह एक महत्वपूर्ण परियोजना थी जो पूरे समुदाय का उत्थान कर सकती थी। ग्रामीणों ने राहुल की विशेषज्ञता और दूरदर्शिता पर भरोसा किया। वह जानता था कि यह सिर्फ एक इमारत नहीं है, यह आने वाली पीढ़ियों के लिए आशा की किरण है। चुनौतियां और दृढ़ता। निर्माण के दौरान राहुल को कई चुनौतियों का सामना करना पड़ा: वित्तीय बाधाएं, सामग्री की कमी और अप्रत्याशित मौसम। हालांकि सुरेश के अटूट समर्थन और ग्रामीणों के सामूहिक प्रयास से उन्होंने हर बाधा को पार कर लिया। राहुल के नेतृत्व और शिल्प कौशल ने परियोजना को पटरी पर रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। समापन और उत्सव। महीनों की कड़ी मेहनत के बाद स्कूल आखिरकार बनकर तैयार हो गया। यह राहुल के कौशल और दृढ़ संकल्प और समुदाय और दोस्ती की शक्ति का प्रमाण था। उद्घाटन एक भव्य उत्सव था जिसमें सभी ने राहुल और सुरेश के समर्पण को स्वीकार किया। विरासत। स्कूल प्रगति और एकता का प्रतीक बन गया। राहुल की कहानी ने कई युवा ग्रामीणों को अपने सपनों को पूरा करने के लिए प्रेरित किया, चाहे रास्ता कितना भी कठिन क्यों न हो। इसने सुरेश जैसे दोस्तों के महत्व को उजागर किया, जो हमेशा समर्थन और प्रेरणा देने के लिए मौजूद रहते हैं। यह कहानी न केवल एक समर्पित राजमिस्त्री की यात्रा को दर्शाती है, बल्कि दोस्ती और सामुदायिक समर्थन के मूल्य पर भी जोर देती है। यह लचीलेपन, कड़ी मेहनत और अपने आसपास के वातावरण पर पड़ने वाले सकारात्मक प्रभाव की कहानी है। राजमिस्त्री के जीवन और कार्य के बारे में अधिक जानकारी के लिए आप ऑनलाइन उपलब्ध।